नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है विक्रम और स्वागत है आपका मारे यूट्यूब चैनल लेर्ण टेक्निकल में फिर से लेक्या हूँ दोस्तों एक नई जॉब की इंफोमेशन नैशनल फर्टिलाइजर लिमिटीड की तरफ से रुक्रीटमेंट नोटिपकेशन जारी करा गया है सभी भारति इस पर आवेदन कर सकते हैं पर आवेदन कर सकते हैं अगर आपको इसके बारे में कुछ जादा डिटेल से जानकारी चाहिए तो लिंक एक बार विजट करें डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा जैसे टाइटल पे क्लिक करेंगे नीचे डिस्क्रिप्शन खुल जाती है और इस नोटिफिकेशन को डाउनलड करके रीड करके फिर इसके लिए आवेदन कीजिए बाकी दोस्तों अगर आप तक हमारे टेलिग्राम चैनल से नहीं जुर पाई हैं तो हमारे टेलिग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा हम आपे क्लिक करके टेलिग्राम चैनल से जुड़े क्योंकि काफी सारी जॉब आपटेट है जिनकी इफोर्मेशन हम आपको वहाँ पर प्रबाइड करेंगे तो चलिए बढ़ते इस वीडियो में आप ग्रेड़ुेट हैं बी एसी वाले आवेदन कर सकते हैं डिटेल में जानकारी थोड़ी दिर में जानेंगे जुनिर एंजिनिर की पोस्त के लिए यसमें मेकानिकल र हेलेक्रिकल है इंस्टूमेंटेशन है और कैमिकल लाब वालों के लिए है store assistant के लिए फार्मसिस्ट के लिए recruitment है total number of post की बात करें तो 80 के आसपास है यह आप डिटेल देख सकते category wise बटी हुई है बात करते हैं rigibility criteria की तो 18 से लेके 30 साल तक एज रखी गई है बाकी age taxation आपको government rule के हिसाब से मिलेगी जैसे की पहले मिलती आई है junior engineer mechanical के लिए diploma चाहिए तीन साल का regular mechanical का अगर बात करें electrical के लिए electrical का diploma जो है आपके पास होना चाहिए electrical या electronics engineering का और अगर junior engineer assistant instrumentation के लिए कर रहे है तो instrumentation का आपके पास कुछ होना चाहिए वाकिए अगर आपको जाधा detail जाने तो यहाँ पे आप रीड कर सकते हैं applied electronics वाले भी अवेदन कर सकते हैं electronics and communication वाले भी अवेदन कर सकते हैं junior engineer assistant grade chemical lab के लिए दोस्तो तीन साल का B.S.C. होना अनिवारे है chemistry as a one subject अगर आपने करा हुआ है आप अवेदन कर सकते हैं store assistant के लिए दोस्तों सिर्फ graduation मांगी गई है यानि कि किसी भी team में अगर आपने graduation करी हुई आप अवेदन कर सकते हैं pharmacist की job के लिए दोस्तों pharmacy का जो है वो डिप्लोमा मांगा गया लेकिन इसमें जो है experience मांगा गया सिर्फ एक शेयर नमबर वाली post है इसके लिए experience पांगा गया बाकि किसी job के लिए किसी भी तरह की experience नहीं मांगा गया बात करते कंसेशन की तो किसी भी तरह की fees दोस्तों जो है SC, ST, PWD और X-Service Man को नहीं देनी है बाकियों के लिए जो है fee structure रखा गया है 200 रुपे की fees जो है रखी गई है जो की आपको online mode से पे करनी पड़ेगी तो यहाँ पे दोस्तों 10-5 से अवेदन शुरू है 9-6-2-19 तक चलेंगे आपको इनी के बीच में जो है आवेदन करना है उसके बाद दोस्तों यह कुछ center है यहाँ पे आपके online examination लिये जाएंगे बाकी subject की detail सारी जानकरी आपको notification में मिल जाएगी आप notification एक पार read करें तो बस दोस्तों यही दिखा गया notification में मैं ले चलता हूँ आपको उनकी official website पर बता देता हूँ कहाँ पे चाके आपको इसके लिए आवेदन करना है दोस्तों online apply करने के लिए आपको इस link पर आना है यह link तूँगा मैं ठीक नीचे description में महाँ पर click करेंगे सीधे इस page पर आ जाएगे यह registration का जो ही वो page है यहाँ पर आपको अपनी post select करनी है और इस form को fill करना शुरू कर देना है जैसे दोस्तों यह form आप complete fill कर लेंगे यहाँ पर continue कर देना है और उसके बाद आगे की process को पूरा करने के बाद आपको apply कर देना है इस job के लिए So thank you very much दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आशागरताओं का आपको वीडियो पसंद आई होगे अगर वीडियो से related कुछ पूछना चाहते हैं चैनल को subscribe करें मिलते हैं next वीडियो में